Hello and I welcome you all मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। अगर देशों को आपस में अपने रिलेशन को अच्छे करने होते हैं तो वो कम से कम दो चीज़ों के ऊपर फोकस करते हैं। सबसे पहला काम, बढ़ चढ़कर व्यापार करते हैं और दूसरा, हाई रैंकिंग ऑफिशियल्स या लीडर्स का विजिट होना शुरू हो जाता है। इन्हीं सब पॉलिसी को मद्देनजर रखते हुए president of China Xi Jinping पांच मई से लेकर दस मई तक Europe के विजिट पे जाने वाले हैं, जहां पे वो तीन देशों को विजिट करेंगे। सबसे पहला है फ्रांस, दूसरा है सर्बिया और तीसरा है हंगरी। इन सब में से जो सबसे अधिक बातचीत जिसके बारे में हो रहा वो प्रेसिडेंट शी का फ्रांस जाना है। और वैसे भी प्रेसिडेंट शी या China के पॉइंट ऑफ व्यू से ये यूरोपियन विजिट अपने आप में काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है। ऐसा क्यों, इसको हम समझते हैं इस वीडियो में। मगर आगे बढ़ूं इससे पहले आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। अब जितने भी लोग हमारे बीच में जियोपॉलिटिकल न्यूज को देखते हैं, समझते हैं, उनको प्रेसिडेंट शी का Europe विजिट का इंपॉर्टेंस इसी बात से लग जाएगा कि वो लगभग पांच सालों के बाद Europe विजिट करने वाले हैं, जहां पे वो लगभग छह दिनों तक रहने वाले हैं। इस वीडियो में हम स्पेसिफिकली बात करने वाले हैं फ्रांस और China के बारे में कि किस तरीके से जब से फ्रांस के प्रेसिडेंट बने हैं इमैनुअल मैक्रो, तब से China और फ्रांस काफी क्लोज आए हैं और बढ़ चढ़कर दोनों देश व्यापार और इन्वेस्टमेंट भी किए हैं। इसके पीछे का हम कह सकते हैं एक जो सिंगल मोस्ट कारण है वो ये है कि फ्रांस और China दोनों का यूएस के साथ रिलेशन अच्छे नहीं है। बीते कुछ सालों में स्पेसिफिकली जब से प्रेसिडेंट इमैनुअल मैक्रो बने हैं फ्रांस के, तब से उनको ऐसा लगता है कि नेटो जो कि एक पॉलिटिकल और मिलिट्री अलायंस है जिसमें कि सबसे अधिक जो फंडिंग है वो यूएस करता है, तो वो ग्रुप कहीं ना कहीं वही करता है जो यूएस चाहता है। तो इस चीज को भी लेके काफी इग्नोर्ड फील करता है फ्रांस। और उसके बाद साल 2021 में फ्रांस और ऑस्ट्रेलिया के बीच में लगभग एक 25 साल का सबमरीन कॉन्ट्रैक्ट साइन हुआ था, जिसको कि ऑस्ट्रेलिया लास्ट मोमेंट पे कैंसिल कर देता है और यूएस के साथ वो डील को साइन कर लेता है। हालांकि इसके अलावा भी हमारे पास बहुत सारे पॉइंट्स हैं जिसके कारण भी फ्रांस और China बीते कुछ सालों में काफी क्लोज आए हैं। वहीं पे जो मार्केट एक्सपर्ट्स हैं उनका ये कहना है कि प्रेसिडेंट शी का Europe का विजिट करने के पीछे एक जो सिंगल मोस्ट कारण है वो ये है कि यूरोपियन यूनियन बढ़ चढ़कर ये कोशिश कर रहे हैं कि किसी भी तरीके से Chinese manufactured electric vehicles Europe में ना आए। अगर ऐसा होता है तो यूरोपियन मार्केट में जितने भी electric vehicle मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज हैं वो सारे के सारे आउट ऑफ मार्केट हो जाएंगे और कहीं ना कहीं पूरा European electric vehicle industry Chinese dominated हो जाएगा। ऐसा क्यों? तो हम कह सकते हैं कि China लगभग अपने हर फील्ड में रिसर्च एंड डेवलपमेंट में काफी ह्यूज इन्वेस्टमेंट करता है। ऐसा ही कुछ China electric vehicles और लिथियम आयन बैटरी के मैन्युफैक्चरिंग में भी किया है। तो आज China उस स्टेज पे पहुंच गया है जहां पे हम कह सकते हैं कि China electricvehicle और लिथियम आयन बैटरी के मैन्युफैक्चरिंग में एक किंग की तरह उभर के आया है, जहां पे इनके जो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स होते हैं वो काफ़ी सस्ते होते हैं और, और उसमें फीचर्स भी काफ़ी अच्छे होते हैं। और जहां तक बात रहा लिथियम आयन बैटरी का, तो इनके बैटरी का जो कैपेसिटी भी होता है वो as compare to European market में जो कंपनीज है उनके हिसाब से काफ़ी अच्छा होता है। तो इस चीज़ को आप एक कस्टमर के पॉइंट ऑफ व्यू से देखिए कि आपके सामने दो ऑप्शन है। एक ऑप्शन में आपको अधिक प्राइस पे करना पड़ रहा, जहाँ पे जो फीचर्स हैं वो भी अच्छे नहीं हैं, और दूसरी तरफ आपको कम प्राइस पे करना पड़ रहा और फीचर्स भी काफ़ी अच्छे हैं। तो इन सब चीज़ों को भी देखते हुए यूरोपियन यूनियन जो है वो काफ़ी कंसर्न्ड है और उनका विचार है कि चाइनीज इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के ऊपर लगभग 55% तक या मे बी उससे भी अधिक टैक्स को इम्पोज कर दिया जाए, जिसको देखते हुए चाइना काफ़ी खफा भी है और कहीं ना कहीं वो यूरोपियन कंट्रीज को मनाना भी चाहता है। उसके पीछे का वजह भी होता है, अगर किसी भी देश का इकॉनमी बहुत बड़ा है तो उस देश के अपने खर्चे भी होते हैं और जिस देश के जितने खर्चे होते हैं उसके पास चैलेंजेस भी उतने होते हैं। तो अगर किसी भी तरीके से European Union Chinese electric vehicles के ऊपर अगर टैक्स लगाने में या अधिक टैक्स लगाने में अगर सक्सेसफुल हो जाते हैं तो इससे बहुत बड़ा नुकसान पहुंचेगा चाइनीज इकॉनमी को। और उसके बाद क्या होता है कि अगर किसी भी देश के हेड ऑफ स्टेट डायरेक्टली अगर विजिट करते हैं किसी भी देश को तो चांसेस काफी हाई होता है कि रिलेशन अच्छा हो जाए। अभी जिस तरीके से एटमॉस्फेयर है हमारे आसपास, जहां पे रशिया और यूक्रेन वॉर में है, इसराइल और पैलेस्टीन डायरेक्टली कॉन्फ्लिक्ट में है, तो यहाँ पे यूरोपियन कंट्रीज और यूएस ये चाहते थे कि किसी भी तरीके से रशिया को हेल्प ना किया जाए चाइना के द्वारा। और वहीं दूसरी तरफ इनसे एक्सपेक्टेशन ये भी था कि ये इसराइल के बारे में कुछ ना कहें। तो कहने का मतलब है कि चाइना रशिया को डायरेक्टली इनडायरेक्टली हेल्प किया और वहीं बहुत सारे रिसेंट में ऐसे स्टेटमेंट्स आए हैं चाइना के द्वारा जो कि डायरेक्टली अगेंस्ट है इसराइल का। तो ये सब भी कुछ कारण है कि जहां पे प्रेसिडेंट शी खुद से विजिट करना चाहते हैं और लीडर से मिलना चाहते हैं और साथ में ये भी कोशिश करेंगे कि उनके देश का जो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स है उसको किसी भी तरीके से यूरोपियन मार्केट में उतारा जाए। लगभग चाइना 30 साल पहले लिथियम आयन बैटरी का मैन्युफैक्चरिंग करना शुरू कर दिया था, तो हम कह सकते हैं कि चाइना इस स्पेसिफिक फील्ड में इतना ज्यादा एक्सपर्ट हो गया है कि इसको अब पीछे कर पाना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है। अगर हम बात करें यूएस का, तो यूएस ने एक टारगेट सेट किया है जहां पे 2032 तक उनका कहना है कि हर 3 में से 2 कार इलेक्ट्रिक व्हीकल्स ही होना चाहिए। वहीं अगर हम बात करें यूरोपियन यूनियन का, तो इनका टारगेट है कि 2035 तक इनके देश में जितने भी जो गाड़ियां हों वो कंप्लीट तरीके से इलेक्ट्रिक व्हीकल्स गाड़ियां ही हों। तो यहाँ पे जो सबसे बड़ा चैलेंज है वो ये है यूरोपियन यूनियन के लिए कि इनके पास ना ही तो चाइना के इतना एक्सपर्टीज है, ना ही तो इनके पास चाइना के इतना बड़ा मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है और ना ही तो ये चाइना के जो मैन्युफैक्चर्ड इलेक्ट्रिक व्हीकल्स है उसको अपने देश में इंपोर्ट करना चाहते हैं। तो यहाँ पे ऐसा नहीं है कि सिर्फ चाइना के साथ ही चैलेंजेस है, बल्कि यहाँ पे चैलेंजेस यूरोपियन कंट्रीज के साथ में भी है। अगर वहीं हम 2022 का डेटा देखते हैं तो ऑलमोस्ट 60% जो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स है पूरे दुनिया का वो चाइना ही बनाता है। तो ये हमारे पास कुछ एग्जाम्पल्स है जिसको कि देखने के बाद हमें समझ में आता है कि चैलेंजेस अगर यूरोपियन कंट्रीज के साथ में है तो कहीं ना कहीं जो चैलेंजेस है वो चाइना के साथ में भी है। और बीते कुछ सालों में जिस तरीके से प्रेसिडेंट शी का एग्रेसिव पॉलिसी हुआ और इनके ऊपर मल्टीपल ऐसे एलिगेशंस लगे हैं कि चाइना अलग-अलग देशों का जो डेटा है उसको कलेक्ट करता है, तो कहीं ना कहीं एलिगेशन और काउंटर एलिगेशन भी चलता हुआ आ रहा, जिस चीज को रिजॉल्व करने के लिए प्रेसिडेंट शी का Europe विजिट करना काफी इंपॉर्टेंट है। और उसके बाद जो सबसे चौंकने वाली बात है वो ये है कि चाइना के पास लगभग 90 इलेक्ट्रिक व्हीकल्स अलग-अलग ब्रांड है। कहने का मतलब है कि जैसे महिंद्रा एक ब्रांड है, वैसे ही इनके पास 90 या मे बी उससे भी अधिक इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के ब्रांड है। तो ये बताता है कि कितना अच्छा कमांड चाइना डेवलप कर लिया है इलेक्ट्रिक व्हीकल मैन्युफैक्चरिंग में। तो अगर हम इस वीडियो को कंक्लूड करें तो हमें समझ में आता है कि ये यूरोपियन विजिट प्रेसिडेंट शी के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है और उनका जहां पे अटेम्प्ट रहेगा कि किसी भी तरीके से यूरोपियन यूनियन के जो मेन मेन देश जिसमें कि एक फ्रांस भी आता है उसको किसी भी तरीके से अपने फेवर में किया जाए और कोशिश किया जाए कि किसी भी तरीके से यूरोपियन मार्केट में चाइनीज इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को भेजा जाए। हालांकि ये इतना आसान नहीं होगा, लेकिन फिर भी अगर प्रेसिडेंट शी ये नहीं कर पाते हैं तो कहीं ना कहीं इसका एक बहुत बड़ा सेटबैक उनको देखने को मिलेगा। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you, take care, good bye.